तो साल 2022 हम्म अगर ऐसे सोचा जाए तो एज इन 2022 सिनेमा इंडस्ट्री के लिए कुछ खास फ्रूटफुल था नहीं। मतलब अगर हम सोचेंगे तो हमें भी कुछ ऐसे खास बहुत अच्छी पिक्चरें देखने को मिली नहीं है, अगर मुट्ठी भर पिक्चरों को छोड़ दिया जाए तो। और याद करने पे इस पूरे कांड की शुरुआत होती है Doctor Strange in the Multiverse of Madness के साथ में। पहली बार तो जब इसका नाम अनाउंस हुआ मल्टीवर्स, तभी आधे लोग चीखे मार मार के अपने गले खराब करवा चुके थे, क्योंकि एक तो डॉक्टर स्ट्रेंज की मूवी और उसके भी ऊपर से उसमें मल्टीवर्स वाला कंसेप्ट सोचने में ही कितना माइंड ब्लोइंग लगता है। और जब स्पाइडरमैन नो वे होम में पोस्ट क्रेडिट के नाम पर इसका टीजर देखने को मिला तो मैं क्या बताऊं, मतलब दो पांच मिनट के लिए तो ऐसा लगा कि ये मार्वल की मूवी है ही नहीं। मतलब इतना डार्क, इतना सीरियस, इतना क्रेजी, लेकिन जब पिक्चर देखने गए तो पता चला कि इस पूरे ट्रेलर का एक एक फ्रेम सिर्फ और सिर्फ हमारा काटने के लिए बनाया गया था। मतलब स्टार्टिंग से ही डॉक्टर स्ट्रेंज का उस डार्क से सैंक्टम में जाना, फिर एक अजीब सी दुनिया को देखना, फिर इसके बाद वांडा की मदद लेना, फिर इसके बाद इस पूरे ट्रेलर का एक वाइल्ड थीम को फॉलो करना और आखिरी में हमारे को डॉक्टर साहब के ही अलग अलग वेरिएंट्स दिखाना, उसमें से एक ज़ॉम्बी और दूसरा लहसुन वाला होना। हुए ना एक्साइटेड, सुनकर आया ना मजा, हम भी हुए थे। जब ट्रेलर देखा तो अंदर से वो भाव निकले कि मैं क्या बताऊं, लेकिन जब पिक्चर देखने गए तब पता चला कि बस यही है मूवी में। जो ट्रेलर में हमको दिखाया था वही था पिक्चर में। इनफैक्ट ट्रेलर में ज्यादा दिखा दिया था, पिक्चर में और कम था। इनफैक्ट जिसने भी ट्रेलर को बनाया था उसको अगर मेरे से मिलवा दोगे तो इतने सपाटे सपाटे लगाऊंगा उसके कान के पीछे कि पूरे का पूरे ट्रेलर को इतना ब्यूटीफुल तरीके से क्राफ्ट किया गया था कि पिक्चर की एक एक सीक्वेंस एकदम प्रेडिक्टेबल हो गई थी। ट्रेलर को देखने की वजह से पिक्चर में जो कुछ भी होने वाला था वो हमको पहले ही पता चल जा रहा था। जब डॉक्टर स्ट्रेंज अपनी लाश को उस छत में गाड़ते हैं तब हमको पता था कि आखिरी में ये लाश वहीं से बाहर निकलेगी, क्योंकि हम लोगों ने Trailers में देख लिया था। और फिर ट्रेलर में वो जो दिखाई थी कि डॉक्टर साहब मल्टीवर्स में घुस रहे हैं तो किसी में वो पेंट बन रहे हैं, फिर उसके बाद किसी में उनके टुकड़े टुकड़े हो जा रहे हैं, किसी में वो ब्लैक एंड व्हाइट हो रहे हैं, किसी में कार्टूनिश हो रहे हैं। तो ये सारी चीजें लग रहा था कि भाई जब पिक्चर में देखने को मिलेंगी तो एक मल्टीवर्स वाली फीलिंग आएगी, लेकिन पिक्चर में उतनी ही सीक्वेंस थी जितनी हमको ट्रेलर में दिखाई जाती है। फिर इसके बाद आती है थॉर लव एंड थंडर। तो देखो थॉर लव एंड थंडर को लेकर हमको पहले से ही पता था। इनफैक्ट इसमें मैं थोड़ा सा करेक्शन करना चाहूंगा कि जब इसका पहला टीजर ड्रॉप हुआ तो इसमें उन्होंने गौर द गॉड बुचर को तो दिखाया नहीं, लेकिन टीजर समहाउ समवॉट हमको एक वाइब दे रहा था कि ये फनी मूवी होने वाली है। जैसा आप इस पिक्चर को एक्सपेक्ट कर रहे हो वैसी पिक्चर उस डायरेक्शन में जाएगी नहीं। लेकिन फिर इसके बाद जब इसके पहले ट्रेलर में हमने क्रिश्चियन बेल के गौर द गॉड बुचर को देखा तो फिर लगा कि भाई अगर ये बंदा है तो पिक्चर से थोड़ी बहुत उम्मीदें की जा सकती है। लेकिन पिक्चर देखने पे पता चला कि जितने Shorts हमको इस टीजर में, इस ट्रेलर में इनके दिखाए गए थे, उतने ही पिक्चर में थे। और देखो इस पूरे ट्रेलर का सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे फन वाला पार्ट वो था जब हमें गौर द गॉड बुचर देखने को मिल रहा था। और इस बात से हमको ये समझ में आता है कि इस मूवी का जो सेलिंग पॉइंट था वो था गौर द गॉड बुचर, ना कि थॉर, ना कि वैल्करी, ना कि जेन फॉस्टर की थॉर, ना कॉर्क, ना मीक। और देखो हालांकि इस ट्रेलर को देखकर हमको ये समझ में आ गया था कि हम लोग जितना सोच रहे हैं उतना वो सब कुछ हमें इस मूवी में देखने को नहीं मिलेगा और पिक्चर किसी और ही चीज पे बात करने वाली है, लेकिन इतना छोड़ो यार। फिर इसके बाद हम लोग बात करना शुरू करते हैं मार्वल के टीवी शोज पे। तो हैंड्स डाउन अगर मुझसे कोई पूछे तो मेरे लिए इस साल अभी तक, मतलब ब्लैक पैंथर वकांडा फॉरएवर अभी रिलीज नहीं हुई है, मैंने नहीं देखी है, तो अभी तक मेरे लिए इस साल का सबसे बेस्ट सामान जो मार्वल ने दिया है वो है मून नाइट। लेकिन इसका भी जब हमने पहला ट्रेलर देखा था तो उसमें एकदम डिफरेंट तरीके की वाइब्स आ रही थी। अगर आप मून नाइट के कुत्ते मारने वाले सीन को देखोगे तो आपको रियलाइज हो जाएगा कि ये वाला शो एक बैड एस वाइब को प्रमोट कर रहा था। मतलब मार्क स्पेक्टर अपनी खुद की पर्सनालिटी से परेशान रहेगा, उसके इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे जो हमने एक्चुअली इस शो में देखा भी सही। लेकिन जब मून नाइट स्क्रीन पे आया और उसकी प्रेजेंस हमने फील करी तो वो उतनी ज्यादा बैड एस टाइप की नहीं थी। मतलब ट्रेलर में थोड़ा सा ज्यादा हो गया और हमको शो में उतना ज्यादा देखने को नहीं मिला। फिर इसके बाद मिस मार्वल को छोड़कर मैं सीधे शी हल्क पे मूव ऑन करूंगा, क्योंकि let's be honest Miss Marvel का ट्रेलर किसी को याद भी नहीं होगा। मतलब जितने बड़े क्लिक बेट हम लोग हमारे थंबनेल्स में डालते हैं उससे ज्यादा बड़ा क्लिक बेट इसका पूरा ट्रेलर था। मतलब इस पूरे शी हल्क के ट्रेलर की सबसे बड़ी हाईलाइट थी डेयर डेविल, और उसी एक झलक के दम पे लोग इसको हफ्ते दर हफ्ते झेलते चले गए, अपनी जान पे खेलते चले गए। और जैसे सब कुछ कम था तो मार्वल वाले भी हर एक दिन छोड़कर इसकी क्लिप्स पे क्लिप्स पेलते चले गए। मतलब इसके डेयर डेविल वाली क्लिप्स इंटरनेट पे हर कहीं घूम रही थी जब ये शो एयर हुआ। और डेयर डेविल आया कब? सेकंड लास्ट एपिसोड में। और हालांकि वो एपिसोड अच्छा था, बहुत अच्छी तरह से चल भी गया, लेकिन अब फिनाले का क्या? अब फिनाले को डेयर डेविल के नाम पे तो प्रमोट कर नहीं सकते, तो इन लोगों ने उस फिनाले में जो हल्क और अबोमिनेशन के वर्सेस में दो तीन सेकंड की क्लिप थी वो चला दी। लोगों ने उस क्लिप को देखते ही अपनी आंखें मीच ली, बोले हमको मत दिखाओ, हमारा स्पॉइल हो रहा है, हम नहीं देखना चाहते। उनको क्या पता था कि जितना वो देख रहे हैं माल भी उतना ही है। और हालांकि मैंने ब्लैक पैंथर टू वकांडा फॉरएवर अभी तक देखी नहीं है, लेकिन इस पूरी मूवी को मैं बहुत ही न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से देखने जाना चाहता हूं, अपनी एक्सपेक्टेशंस को बहुत ज्यादा मैनेज करके। सिर्फ और सिर्फ नेमोर बाबा के लिए अपन एक्साइटेड है, पिक्चर में कैसा होगा वो देखना पड़ेगा। लेकिन एंटमैन थ्री क्वांटमेनिया का ट्रेलर I feel कि इन सारे स्टीरियोटाइप्स को ब्रेक करने वाला है। मतलब मेरे ख्याल से एंटमैन थ्री एक ऐसी मूवी होगी जो ट्रेलर देखने में भी ऑसम लग रही है और जब हम पिक्चर देखने जाएंगे तो भी मजा बांध देगी एकदम। तो कुल मिला के मैं बस यही बोलना चाह रहा था कि मार्वल के जो Trailers हमने दो हज़ार बाईस में देखे हैं उनके फाइनल प्रोडक्ट और उनकी फाइनल मूवीज में उतना दम नहीं रहा, लेकिन I think कि एंटमैन थ्री क्वांटमेनिया इस चीज में थोड़ा सा बदलाव लाएगी, क्योंकि वो पुराने दिनों वाली याद दिला रही है। मैं समझ रहा हूँ ना क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। तो विद दैट बीइंग सेड हम लोग इस वीडियो को यहीं पर रैप अप करेंगे। अगर पसंद आओ लाइक कर देना, शेयर कर देना, आपके जो भी थॉट्स है कमेंट्स बताना मत भूलना। तो जाने से पहले ComicVerse से मैं हूं मोहित और आप सभी लोग as always keep being awesome.